आद आप नाजरीन आप देखरें घर्डियाल नियोस 24-7 में हूँ आपकी मेजबान यासमीन मंसूर पर नज़र डालते हैं दिन बर की कुछ एहम खबरों पर वजिर ममलिकत बराई साइंस एंड टेक्निलोजी जतिंदर सिंग ने कश्मीर एक्सपो स्टार्ट अप फॉर लाइवलिः हुट का स्रीनगर में खिया एफ़ता जब कश्मीर कानून साइज एसम्बली के सेक्रेटरी ने एसम्बली कॉम्पलेक्स स्रीनगर में तारुफी मीटिंग की डिरेक्टर जे के एटियाई ने रिजिनल कैंपिस जम्मू सेंटर फॉर वर्मन आटरपरिनर्शिप के काम काजगा जायसा लिया अब पेश खबरों की तफसील साइंस और टेक्नोलोजी के वजीर मम्रिकत डॉक्टर जतंदर सिंग्ने स्रीनगर में SK ICC में कश्मीर एक्सपो स्टार्टप अफॉर लाइवलियोट का आगास किया जो साइंस और टेक्नोलोजी की वजारत के ताउर से है डिविश्टर कमिश्टर कश्मीर पिकेपोल मेर स्रीनगर जुनाइद हजी मत्तू नीसी स्रीनगर एजाज असर चांसलर कश्मीर यूनिवरस्टी वइस चांसलर समेट देगर मौजजीन और तल्बा ने शिरकत की डॉक्टर जतंदर सिंग ने कहा कि नरंदर मोदी का खौब है पूरे देश के साथ साथ जब कश्मीर के नौजवान भी आगे बढ़े उन्हेंने कहा सथर साल से जब कश्मीर के नौजवानों को आगे बढ़ने नहीं दिये गया मौधी जी ने हमेशा जब कश्मीर के नौजवानों के बारे में सोचा और हमें जम्मू कश्मीर के नौजवानों को वो रास्ता दिखा रहा है जो 70 सालों मैं उनको नहीं मिला जेक एरेस के रिए मुस्तफा जमील की ये रिपोर्ट न Kenneth Pagche, भूख भी ये मिला, जवाओ रजी है? I agree with you and to add to what you say, I think you would recall that way back in 2015, from the ramparts of the Red Bull during his Independence Day at this, Prime Minister Modi had given a call called Stand up India, Start up India And after that it picked up as a moment. Before 2014 India hardly had about 3.30 startups or so Now the number of startups in India has gone beyond 80,000, we have more than 100 unicorns and the Indian ecosystem is rated at number three in the world and Indian startups and boys, girls from India are sought after for startup initiatives even abroad because they had the talent, they had the potential, they had the capacity, they had the diligence but they didn't have the proper opportunity and I think that is what has been made up in the last eight, nine years after Prime Minister Modi and as far as innovation is concerned also gains importance because no government can provide a government salary job to every individual but a responsible government like Modi government is always keen to create opportunities for livelihood for startup and that's why जबकुषमीर Entrepreneurship Development Institute के जारेक्टर एजाजमत बिट ने आज एनिस्टिटिट के जमू कैंपस और सेंटर फॉर विमन आंटर्परिनर्शिप में एक जायजा मीटिंग की सदारत की जाजमीटिंग के दौरा एनिस्टिटिट के कामकार्ज एनिस्टिटिट के जानब से नाफिस की जाने वाली मुख्तलिफ सिल्फ एंप्लॉइमन्ट और ऑन्टर्परिनर्शिप डवल्लब्मेंट स्कीमों के तद होने वाली पेश्टर्फ्त और दीकर मुथलक अमूर पर मतारबात है उनके आए देखते हैं मुस्तिफा जमील की इस रिपोर्ट में फिर आम समto 통 bağ.节 मंगो aún है नादी ये रिपोर्ट काओश लुली ये उनके खिंधा कि लीकवस्तिर्प Wishud ट्रेशों देखते हैं मुस्तिफ हमारे नमाइदे बुरहा नजीर की रिपोर्ट के मताबिक मौाशरे से मनशियात की बिद्द को खत्म करने की पहल के तहर रहमतुल आलमीन फाउंडेशन की जारब से रावलपुरा स्रीनगर मैं एक रोजा मतासर कुर मनशियात की लद्दे नजात का प्रोग्राम मनद्द की इस प्रोग्रम का मक्सद मनशियात से नजात के बारे मैं आमागाही को बढ़ाना है जिसमें मनशियात के एस्तमाल के नुखसानाथ और असराथ के बारे मैं मौलूमात फराहम करना अलमात کے साथ नचे के आदी अफरात की शिनाक्त करना और ऐसे एकद्दमात करना हैं जो ख एलप लाइन 181 ने जीडीसी सुंबल के साथ अपने कंपेडर बिलालबट के जरीए गवर्मेंट डिग्री कॉलेज सुंबल बानी पुरा मैं ब्रेक यूर साइलेंस रेज यूर वाइस के मौज़ू पर समिनार का एनकाद किया इस मौके पर कॉलेज के प्रेंसिपल डॉक्टर शबीना एकपाल ने तालबात को घरेलू तशद्दद पर खामोशी तोटने के लिए आगा किया बिलालबट ने कहा कि मकामा समाजी बहबूत जब कश्मीर के तमाम मरकजी स्पॉंसर शुदा स्कीमों से फाइदा उठाए हमारे नमाइदे बट मुझफर की रिपोर्ट के मताबिक जिलन तजामिया कॉपवारा ने आज मकाम शहवाली लाटपोरा और जब्द नाकुमे बलॉक्तिवस प्रोग्राम मनकित के ताकि लोगों के मसाइल उनकी दहलीस पर सुन सके जरतरक्याफी कमिश्टर कॉपवारा डियोफोरी सागर दतातरी ने मकाम शहवाली लाटपोरा में एक मेगा बलॉक्तिवस प्रोग्राम की सदारत की एसीडी कुपवारा सीओ मुख्तिव माकमों के एकसिंस तैसिदार बीडीओ के अलावा बीडीसी चेट परसेंट प्रोग्राम के दोरान मौचुब थे हमारे नमायदे आदल अबदिल्ह की रिपोर्ट के मताबिक नाष्टर ڈजास्टर मैंज़्मेट ऐफ़र्टी के साबिक सीनिर कंसलिटने अधिर जनुरल वी के नाइक की सदारत में लिजास्टर मैनेजमेंट वकूँ से निमतने के नजाम के ताइट एक रोजा आगाही वरक्शॉप कम तर्बीती प्रोग्राम का राकात कौन्फरंस हौल बारी पॉरामें किया गया प्रोग्राम का बुनियादी मकस्द मुक्तलिफ माखमों के फ्रेंट लाइन मुलाजमीन को आगाही फराहम करना था कि वो उन्हें बचाओ के अग्दामाद की तर्बीत हासल करें ताकि आफाद के दौरान जानुबाल के नुकसान को कम से खम करने में वो अपनी मदद आप कर सकें इस मौके पर माहरी ने प्रोग्राम में मौचुद मुलाजमीन को फर्स्टेट और रेस्क्यू की ट्रेनिंग दी इस प्रोग्राम के अथमाद जिल्य अन्तिजामिया और डिस्ट्रिक डिजास्टर मैनेश्मेंट अथॉर्टी ने मुस्तरकर तोड़ पर किया था हमारे नमाइदे अदल अब्दिल्ला की रिपोर्ट के मताबिक भारत्या जन्ता पार्टी के रहनुमा और पंचाइट फॉर्म के सदर रहतर महराज उनके अलावा जिला जनरल सेक्रेटरी बानी पर उस रहजाद अमेटार ने आज सनवारी में हलकर का दोरा किया और जारी तरकियाती कामों का मौाइना किया वर्टला पर बाबा शुकरुदीन वक्फबूर स्कूल के तल्बा ने अपने प्रिंसिपल के तबादले के खलाफ मुस्लसल दूसरी मरतबा एतजाज किया क्या कुछ मतालबात हैं उनके आए देखते हैं खाम जहांगीर की इस रिपोर्ट में हमारे नुमाइदे शुलेमान सेच की रिपोर्ट के मताबक डिप्टी कमिश्टर गांदर भल शेयंभीर ने आज हफ़तावार ब्लॉक दिवसके खिस्से के तौर पर ब्लॉक लार के लिए बॉइज हाई स्कूल लार में शिकायत का अजाला कैम्प भुलाया हमारे नुमाइदे बच मुजफर के रिपोर्ट के मताबक आज बीजेपी स्टी यूर्ट कफ़ारा ने यूटी जनरल सेक्रेटरी एंचार्ज बीजेपी स्टी कश्मीर के निकरानी में जिली एक्सेकेटिव बार्डी मीटिंग का अनकाद किया हमारे नुमाइदे बुरहा नजीर के रिपोर्ट के मताबिक आज लेक कंशर्वेशन और मेनिश्मेंट अथर्टी ने बीजेखा एक्सटेश्वाइश्वाइश्वाइस चेर्मैन अजियन के ल्सीयमे डॉक्टर बशीरमित बच की सदारत में जाक्यार निर्शाथ एन फर स्रीनगर में मनाखिब किया इस दौरान बिल्डिंग परमिशन अथर्टी के दीगर मेंबरान भी मौचु थे नरसना एलसीयमे के एन्फोर्स्मेंट विगने बापजब लाम निशाथ अश्बर शालिमार कंतार सदर्बल बटपुरा हर्वन और हलस्टबल के अलाकों में मि हम चलाए हमारे नुमाइदे बुरान अजीर के मताबिक कश्मीर पावर डिस्ट्रिब्यूशन कॉर्परेशन लिमिटेड ने सर्दियू से पहरे तयार रहने के लिए हुकाम के साथ कहा कि सर्द मोसम में बजली की बेस्तर सुरतार को यकीनी बनाने के लिए ट्रांसमिशन पाइनू की अप्ग्रेडेशन ब्राच कटिंग और जीकर जिसे काम जारी है चेफ एंजिनियर के पी डीसी एल एंजिनियर जावेद यूसफ ने कहा कि बजली का कोई नया शेडियूल नहीं है लेकिन इमकान है कि 10 नवंबर के बाद जारी किया जाएगा उन्हेंने कहा कि स कम से कम नुकसान और इंटरप्शन जो और इसके साथ साथ हमारा ट्रांसमिशन में दो मेजर लाइन्स है एक 220 के वी वागुरा जैनकोट लाइन और 132 के वी मीर बजार वनफू लाइन उसका कंड़क्टर का एन्हांस्मेंट का काम चल रहा है ताकि जो उनकी कैपास्टी है वो बढ़ सके हमारे नमायंदे बुरहा नजीर की रिपोर्ट के मताबिक अममताज बिजनसमैन फयाज हमेद मन्शी ने इर्फार हमेद शाह और सल्मान अली सागर की मौचुद की में नाश्टल कांफरेंस में शमूलत इख्याब की खबरों का आज का शमारा एक्तिताम को पहुँचता है आप इस स्क्रीन पर दिएगे सोशल मीडिया अकाउंट स्पर्ड हमें अपने लागों से फैस्जियाब कर सकते हैं तो दीचे मुझे इचासत शब खेर